हेलो दोस्तों अब सबका यूवी वर्ल्ड में स्वागत है और आए हम बात करने जा रहे हैं अर्नॉटिकल इंजीनियरिंग की क्वालिफिकेशन्स के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं जो आपके तीन सब्जेक्ट होने चाहिए प्लस टू में वो हने चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैंट्स मतलब पी सी एम अगर आपको अर्नॉटिकल इंजीनियर बनने हैं तो आपके प्लस टू के एक्जाम्स में हाई ग्रेड मतलब अच्छे नंबर आने चाहिए यह और इंस्टिट्यूट के हिसाफ से वेरी करते हैं और इन में कई जगा पर रिलेक्सेशन भी मिलती है जो आपकी एज होने चाहिए वो 17 यह से 25 यह के बीच में होनी चाहिए ना कोई 16 का इस एक्जाम के लिए क्वालिफाय हो सकते हैं ना कोई 26 का अगर आप सबको यह वीडियो एक परसंट भी अच्छी लगी तब इस वीडियो का लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए